एन्ना डेपर गबरू किद्दा, मैं कैसा नोआ गुड़गावा का गोरा चिट्टा। एंड तो देखो लगता है जैसे प्राडा गुच्ची ने मिलकर पुत्र पैदा किया। कद छह फुट जी, लुक टू गुड जी। ओ इस पैकेज में हो जाती है कुड़ियों की नीयतें खराब जी। What a heart throb ji, such a heart throb ji.
Next song please.
<laughs> Thank you, thank you.
आपकी फरमाइश कार्यक्रम चल रहा है यहाँ पर।
<laughs>
आप अगर मैं बोलूं आपने इतने अच्छे अच्छे गाने अपने गाए हैं, इतनी अच्छी आवाज में, मैं बोलूं आप अपनी सबसे खराब आवाज में अगर वही गाना गा सकते हो, मतलब अगर आप बिगाड़ के उस गाने को गा सकते हो तो किस लेवल तक आप उसे खराब गा सकते हो?
हम्म। हाँ। सावन में लग गई आग पिया।
मुझे ये भी अच्छा लग रहा है, प्लीज don't say this कि ये आप खराब करके गा रहे हैं।
<laughs>
Heartthrob.
What a heart throb जी, ऐसा आएगा।
<laughs> ये अच्छा था।
What a heart throb ji.
Hello hi welcome to ENT live. मेरा नाम Bhavna त्रिपाठी है और इस वक्त मेरे साथ है one and only singer mister Dev Negi. Welcome to the show sir.
Thank you, thank you Bhavna.
Dev का अभी फिलहाल एक बहुत ही रीसेंट जो गाना है रॉकी रानी की प्रेम कहानी में, वो बहुत हिट जा रहा है, Heart थ्रोब।
हम्म, जी।
कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है पहली बात तो?
आ, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है गाने का और मेन जो बात है कि वो गाना जो है वो रणवीर की एंट्री, एंट्री सॉन्ग है और दो, ये दूसरी बार है कि जो मैंने रणवीर की एंट्री के लिए दूसरी बार गाया।
हम्म, हम्म।
पहले मैंने सिम्बा में उनकी एंट्री सॉन्ग गाया था और ये दूसरी बार, आ, उनकी एंट्री सॉन्ग गा, गा, मैंने गाया है और मुझे बहुत ही खुशी है, लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और इसमें काफ़ी सारे स्टार्स का कैमियोज भी है तो और गाने की रील्स बन रही है इंस्टाग्राम पे, मुझे टैग कर दे तो मुझे बहुत खुशी हो रही है कि लोग, हाँ।
जी। जी। खुशी होती है। रिपोस्ट करते हैं नहीं करते?
करता हूँ, करता हूँ, करता हूँ।
<laughs> अच्छा, और क्या रणवीर सिंह से आप टाई अप करने वाले हो कि दो एंट्री सॉन्ग दे दिए हैं अभी, ऐसा कुछ किया है आप लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट आपस में?
<laughs> नहीं, ऐसा तो टचवुड अभी तक हुआ नहीं, बट ऐसा हो तो और भी अच्छा है कि उनके हर एंट्री पे Dev Negi गा रहे हैं।
और भी अच्छा है।
जी, जी।
हम्म, बिल्कुल। अच्छा देव, अगर आप थोड़ा सा Heart throb गा दीजिए तो बड़ा अच्छा रहेगा।
अच्छा, ठीक है।
हाँ।
एन्ना डेपर गबरू किद्दा, मैं कैसा नोआ गुड़गावा का गोरा चिट्टा। एंड तो देखो लगता है जैसे प्राडा गुच्ची ने मिलकर पुत्र पैदा किया। कद छह फुट जी, लुक टू गुड जी। ओ इस पैकेज में हो जाती है कुड़ियों की नीयतें खराब जी। What a heart throb ji, सच Heart throb जी, गवांडी मुंडा लाजवाब जी, ओ सच Heart throb ji, oh my God.
ये
Thank you.
अच्छा ये सॉन्ग मिला कैसे? क्या पूरी स्टोरी क्या है, बैक स्टोरी?
बैक स्टोरी यही है कि uh, हम प्रीतम दा जो इसके कंपोजर हैं, प्रीतम चक्रवर्ती, तो uh, उनके लिए पहले भी मैं गाने गा चुका हूँ।
हम्म।
बटरफ्लाई बन के तो मैंने शाहरुख जी के लिए गाया था, फिर काफ़ी और भी गाने गाए थे, फिकर नोट गाया था।
हम्म।
तो इस गाने के लिए मुझे कॉल आया, ये गाना बन रहा था एक साल पहले लगभग बनाए।
अच्छा।
तो इस गाने के लिए जब मुझे कॉल आया तो मुझे पता नहीं था कि ये उनके ऊपर है।
हम्म।
तो जब मैं स्टूडियो में गया, मैंने पूछा क्या है इसकी गाने की सिचुएशन क्या है, कौन है।
हम्म।
उन्होंने बोला कि इसमें रणवीर सिंह है और वो गुड़गांव का एक ऐसा लड़का है जो ब्रांड्स पहनता है और गाने के जो बोल लिखे हैं अमिताभ जी ने, उसमें प्राडा गुच्ची ये सबसे ने पुत्र पैदा कितना कितना अच्छा लिखा है।
प्राडा गुच्ची एंड ऑल अभी सुना है।
तो वो जो फील को मैंने पकड़ा कि यार ये मतलब इस इसकी अप्रोच ये होनी चाहिए, ये इस गाने को इस तरीके से गाऊंगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो तो मैंने गा के आ गया था इस गाने को, तो और काफ़ी टाइम भी हो गया था। फिर बाद में मुझे इसके अंतरे के लिए बुलाया लगभग कुछ दो तीन हफ्ते बाद, क्योंकि इसमें एक अंतरा ऐड किया था नया, तो वो अंतरा फिर ऐड किया और फिर वो सब लोगों को पसंद आया और फाइनली मेरी वॉइस इस गाने में।
आ गई। अच्छा, जब आपने बताया कि जैसे रणवीर सिंह, मुझे ये मेरा पर्सनल ऐसे इंटरेस्ट में क्वेश्चन है कि क्या ऐसा होता है कि जब सिंगर्स पहले गाना गाते हैं या गाना अ, बनता है या उनको अप्रोच किया जाता है तो वो पहले ये देखते हैं कि इस पे कौन सी स्टार कास्ट होने वाली है, या फिर अ, गाना सुनते हैं, लिरिक्स सुनते हैं, कंपोजिशन सुनते हैं, ये भी देखते हैं कि कंपोजर कौन है, ये सब भी देखा जाता है?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, सबसे पहले सबसे पहले जब ये ये प्रोसेस स्टार्ट होता है, इसमें director और Producer जब स्क्रिप्ट फाइनल करते हैं और उसमें स्टार स्टार कास्ट उसमें फाइनल हो जाती है, फिर वो कंपोज़र ढूंढते हैं कि इस पिक्चर के लिए परफेक्ट कंपोज़र कौन होगा, कौन देगा म्यूज़िक हमारे गानों में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो जो अच्छे उनको लगते हैं उन कंपोज़र से वो बात करते हैं। फिर उन लोगों को सिचुएशन बताते हैं कि एक मुझे लव ट्रैक चाहिए, एक मुझे सैड सॉन्ग चाहिए, एक मुझे डांस नंबर चाहिए, एक थोड़ा अलग टाइप का कोई कोई और सिचुएशन का गाना चाहिए। तो जब ये सिचुएशन उनको दी जाती है तो उसमें गाना कंपोज करते हैं, उसमें ऑप्शन देते हैं उनको उनको कि ये गाना तो आपको पसंद आया, वो बोलता है नहीं, कभी बोलता है हाँ, तो वो वो गाने को ले लेते हैं। तो ऐसे ही Heart throb का जैसे उनको दिया होगा सिचुएशन कि ये गुड़गांव का लड़का है, ये ऐसा है वैसा है, तो करके ये सब गाने जो बनते हैं वो सिचुएशन पे बनते हैं। इसको कंपोजर बनाते हैं, फिर इसमें लिखे जाते हैं, ये बोल लिखे जाते हैं, जैसे बोल अमिताभ भट्टाचार्य ने इसमें लिखे हैं।
हम्म।
फिर सिंगर को बुलाया जाता है, फिर सिंगर फाइनली गाना गाता है, फिर गाने की प्रोग्रामिंग होती है, साउंड प्रोड्यूस होता है, मिक्सिंग होती है, ये पूरा प्रोसेस होता है।
हम्म। हम्म।
ये खाली मैं ऑडियो को बता रहा हूँ, Film का तो अलग ही है। तो इन सारे प्रोसेस से गुजर के तब जाके गाने बनते हैं।
हम्म। तभी इतने इतने दिन बाद फिल्में रिलीज होती हैं ना, हम लोगों को तो लगता है ओ अगले साल आएगी, <laughs> लेकिन इसलिए आ रही होती है।
जी, टाइम लग जाता। हाँ। जी।
अच्छा, इसके पहले की बात करें तो आपने कौन-कौन से गाने आपने गाए हैं जो आपके दिल के बहुत करीब हैं?
आ, मेरे दिल के करीब है स्वीट Heart जो मैंने केदारनाथ में गाया था।
हम्म। आप बताते हुए थोड़ा-थोड़ा गाते भी चलिए।
जी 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 जी।
<laughs> हाँ।
दो नैन सितारे है चाँद सा मुखड़ा, क्या कहना उसका आफरीन, दावत में जैसे हो शाही टुकड़ा, उसके जैसी ना कोई नाज़नी, शाही जोड़ा पहन के आई जो बन ठन के, वही तो मेरी स्वीट Heart है। शर्माई सी बगल में जो बैठी है दुल्हन के, वही तो मेरी स्वीट Heart है।
Next song please.
<laughs> Thank you thank you.
आपकी फरमाइश कार्यक्रम चल रहा है यहाँ पर।
<laughs> जी जी जी।
नेक्स्ट सॉन्ग बताइए आपको स्वीट Heart था फिर?
नेक्स्ट सॉन्ग स्वीट Heart है, फिर Badri ki Dulhania है, वो सुनाता हूँ जो कि मेरा लाइफ चेंजिंग सॉन्ग मैं कह सकता हूँ कि उससे मुझे एक अलग पहचान मिली।
हम्म। अच्छा।
आ, वो गाना मैं आपको सुना के सुनाता हूँ। बेबी के देखे झुमके, लगा दे चार ठुमके, छिछोरे नाचे जमके रे, ए ए ए, यूपी में दिन दहाड़े, विंडो और छत पे ताड़े, हम बैठे आँखें काड़े रे। तुझ पे टिकी है मेरी नौटी नजरिया, तुझको बना करके, तुझको बना करके, तुझको बना करके ले जाएँगे Badri ki Dulhania, तुझको बना करके ले जाएँगे Badri ki Dulhania, रानी बना करके ले जाएँगे हो Badri ki Dulhania, मुन्निया रे मुन्निया तू Badri ki Dulhania, मुन्निया रे मुन्निया तू Badri ki Dulhania.
Very nice. UP गए हैं कभी? यूपी की जो बात की आपने <laughs> यूपी में दिन दहाड़े।
हाँ, वो लिरिक्स राइटर की बात है और जो कैरेक्टर वरुण थे उसमें यूपी में, तो इस सब मिक्सअप आ रही।
हम्म। अच्छा, जैसे अभी जो आपने Heart throb गाया है, if I am not wrong उसमें पंजाबी टच है, तो अ, कभी ऐसा होता है कि आप किसी एक स्पेसिफिक जगह से हो तो कोई और लैंग्वेज या लिरिक्स पकड़ने में कभी प्रॉब्लम होती है, एक्सेंट पकड़ने में?
हम्म। हाँ, हाँ, हम्म। जी, जी। हाँ, होती है। जैसे मैं मैंने बंग, बंगाली सॉन्ग भी गाए हैं, तो पहले जब हम जाते हैं स्टूडियोज़ में तो वहाँ पे बैठे रहते हैं राइटर कि उसको कैसे बोलना है, किस तरीके से इस वर्ड को प्रोनाउंस करना है। जैसे पंजाबी है इसमें, पंजाबी में जैसे गवांडी मुंडा लाजवाब जी, तो मेरा एक इसमें प्लस पॉइंट ये था कि मैंने पंजाब से पढ़ाई की थी, तो मुझे थोड़ा बहुत आइडिया है पंजाबी लैंग्वेज का, तो मुझे इसमें उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई। बट जब हम बंगाली या तमिल तेलुगु गाने रिकॉर्ड करते हैं उसमें थोड़ा प्रॉब्लम होती है और वो टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है।
इसके अलावा बात करें कि तो आपने कभी ऐसा देखा कि यार मेरे सॉन्ग में कोई स्टार ही होना चाहिए, अदरवाइज मैं तो नहीं आ रहा, कोई कोई न्यू कमर क्यों है, ऐसा कुछ हुआ है?
नहीं, नहीं। नहीं, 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 ऐसा नहीं, क्योंकि जब मैंने स्टार्ट ही किया था तो वो न्यू कमर के साथ था।
हम्म।
आ, मतलब कार्तिक आर्यन उस टाइम पे नए नए थे।
हम्म।
प्यार का पंचनामा टू में मेरा गाना था, दिल अब यारों का हो गया पारों का, और उससे पहले अंकुर अरोड़ा मर्डर केस थी, उसमें भी छोटी स्टार कास्ट थी।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो स्टार्टिंग तो हमको ऐसे करनी पड़ती है और गाने का कुछ नहीं होता। आपने देखा होगा कभी कभी छोटी छोटी मतलब लो बजट की Movie में और छोटी हाँ गाने जैसे आशिकी वन आई थी उसमें स्टार कास्ट नहीं थी, गाने आज आज भी लोग गाते हैं, तो ये है चीज़ें गाने का।
सुपर्ब गाना मिल जाए। हाँ। उसमें गाने लेकिन आज भी लोग उसके याद रखते हैं। एग्ज़ैक्टली। अच्छा, अब आपको हमेशा से बॉलीवुड सिंगर बनना था, प्लेबैक सिंगर बनना था या डेस्टिनी कुछ थी जो इधर आ गए आप? क्या था?
नहीं नहीं मुझे बनना था, मुझे हमेशा से बचपन से।
हमेशा से। बैक स्टोरी बताइए अपनी।
बैक स्टोरी ये था कि मुझे किशोर दा रफ़ी साहब के गाने सुनने बड़े अच्छे लगते थे और फिर धीरे धीरे इसमें इंटरेस्ट बहुत जगने लग गया कि यार ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है और घर में उनके गाने लगा के उनके साथ गाना और गाने को लिख के याद करना, फिर ये देखना कि मेरी आवाज़ उनसे मैच हो रही है कि नहीं, ये सब चीज़ें दिमाग में बचपने में सब का सब कुछ करते थे।
हम्म। हम्म।
फिर धीरे जब बड़े हुए तो फिर सोचा कि यार कुछ सीख लेते हैं।
हम्म।
फिर सीखने के लिए पंजाब गया, वहाँ से सीखा, फिर पंजाब में सीखा, उसके बाद मैंने मुंबई में 2010 में मैंने मूव किया।
हम्म। हम्म।
फिर काफ़ी सारे जिंगल्स गाए गाए और काफ़ी सारी चीज़ें मैंने की, सीखी स्टूडियोज़ में। तब जाके आ, मेरा जो एक एम था वो अब जाके लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पूर्ति हुई है।
पूर्ति हुई है और अभी तो बहुत आगे जाना है।
हम्म। टच वुड, अभी तो और, अभी तो स्टार्टिंग है समझिए मेरी।
अभी तो <laughs> तो अभी है कुछ प्रोजेक्ट्स पाइपलाइन पे?
हाँ अभी आने वाले हैं चीज़ें, बट अभी मैं रिवील नहीं कर सकता उनके बारे में क्योंकि जैसे मैंने बताया Heart throb भी मैंने एक साल पहले रिकॉर्ड किया था, अब जाके ये हाँ तो इसमें क्योंकि कभी हर्डल्स भी होती रहती हैं चीज़ों में, तो बट हैं।
हम्म, रिलीज हो। हम्म। पहले से नहीं बताना चाहिए।
हाँ पहले से नहीं बताना।
<laughs> अच्छा, Heart throb इतना सक्सेस होगा ये सॉन्ग, उसको इतना प्यार मिलेगा, कभी सोचा था?
हम्म, नहीं इतना नहीं सोचा था मैंने। और जो आ, मैं करण जौहर को बोलूँगा कि उन्होंने जो शूट किया है गाने को इतने लार्जर देन लाइफ वाले स्केल पे, काफ़ी बड़े बड़े स्केल पे शूट किया है, तो वो उनकी उन, उससे भी गाने के प्रमोशन में फ़र्क पड़ता है और सब चीज़ों में फ़र्क पड़ता है।
हाँ, वही मैं कह रही हूँ, काफी बड़े स्केल। हम्म, अच्छा, आप तो सिंगर हो, आप तो जो भी गाना गाओगे अच्छा ही गाओगे, ठीक है?
हम्म। जी।
अगर आप कोई भी, और हम लोग एक हैं जो हम लोग नॉन सिंगर्स लोग हैं, तो हम लोग कभी भी बैठे बैठे काम करते करते गाना शुरू करते हैं तो बगल वाला बोलता है भाई प्लीज कान बंद कर लो, अपना गाना बंद कर दो।
<laughs>
आप अगर मैं बोलूँ आपने इतने अच्छे अच्छे गाने अपने गाए हैं, इतनी अच्छी आवाज में, मैं बोलूँ आप अपनी सबसे खराब आवाज में अगर वही गाना गा सकते हो, मतलब अगर आप बिगाड़ के उस गाने को गा सकते हो तो किस लेवल तक आप उसे खराब गा सकते हो?
हम्म। हाँ। खराब
क्योंकि हम अगर अच्छा भी गाएंगे तो वो खराब निकलेगा। फ्लैट वॉइस या मॉड्यूलेशन नहीं है, कुछ भी, मतलब कुछ डिफरेंट।
आ, अब जैसे कोई डांस ट्रैक है,
हाँ।
साउंड में लग गई आग, उसका मूड वैसा है, अगर इसको हम ऐसे कर दें, सावन में लग गई आग पिया, <laughs>
हाँ। मुझे ये भी अच्छा लग रहा है, प्लीज don't say this कि ये आप खराब करके गा रहे हैं। नहीं,
नहीं मतलब मैं उसको मॉड्यूलेट कर सकता हूँ, बट उसको खराब गाने का मैं प्रैक्टिस नहीं है तो नहीं कर सकूंगा।
आप Heart throb, Heart throb अगर मैं बोलूं कि एकदम फ्लैट जा रहा है heart throb, <laughs> ये अच्छा था।
What a heart throb जी, ऐसा आएगा। What a heart throb जी, ऐसा ऐसा करके कर सकते हैं।
<laughs> और ये हमारा अच्छा होगा, what a heart throb जी।
तो अ, यहाँ पे अभी मुंबई में आप बड़े लोगों से मिल रहे हैं, बड़े लोगों के साथ बैठना हो रहा है आपका, बड़े लोगों से, तो जो पीछे दोस्त है, फैमिली है, वो कभी कहती है कि अब तो तुम बड़े हो गए हो, बात नहीं करते हो, या फिर बिज़ी हो गए हो, ज़्यादा बिज़ी हो गए हो, ऐसे लोगों को क्या कहना है आपका?
नहीं, नहीं ऐसा अ, नहीं, नहीं ऐसे वो मुझे तो बोलते नहीं क्योंकि मैं हमेशा अपने जो दोस्त हैं, यार दोस्त हैं, उनसे तो हमेशा टच में रहता हूँ। बट बिज़ी होना भी क्योंकि अगर अगर तुम कहीं पे काम कर रहे हो, कोई इंडस्ट्री में आपको काम मिल रहा है तो वहाँ बिज़ी काम करना भी बहुत ज़रूरी होता है। बट अपने खाली टाइम में उन लोगों से मैं मिलता हूँ और बातचीत करता हूँ और कभी ये मौका नहीं देता कि कोई मुझे ये बोले तुम बड़े हो गए अभी, ये मौका नहीं देता मैं बोलने का।
हम्म। आगे भी जब आप और बड़े हो जाइएगा तो मुझे उम्मीद है कि आप नहीं देंगे।
जी, जी, जी। जी, जी, नेवर।
पेरेंट्स का कैसा रिएक्शन है?
बहुत खुश हैं, बहुत अ, अभी तो खैर कुछ सालों से उनको लगता है कि चलो गाने तो अब आते रहते हैं।
हम्म।
पहले-पहले जब नए-नए गाने हिट हुए थे, Badri ki Dulhania, उस टाइम पे बड़े एक्साइटेड थे, बड़े खुश थे कि चलो तुम्हारी मेहनत रंग लाई है, इतने साल तुमने मेहनत की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर फिर गाने आते रहे तो फिर यूज्ड टू हो जाता है, फिर तो गाने आते ही रहते हैं।
अब तो रोज की बात है।
<laughs> फिर तो
अच्छा, आप, आप बेसिकली आपका घर कहाँ पर, होम टाउन क्या है आपका?
मेरा उत्तराखंड।
उत्तराखंड है।
हम्म।
तो अब कभी ऐसा होता है कि आप उत्तराखंड में बोल रहे हैं मोहल्ले वाले, अरे इनके बेटे का गाना बहुत अच्छा था, या आप गए तो अरे इनका बेटा बड़ा अच्छा कर रहा है, ऐसा कुछ होता है?
<laughs> हाँ, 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 बोलते हैं लोग। अ, जब पापा मम्मी को बोलते हैं वहाँ पे कि आप कि आपके बेटे ने बहुत मेहनत की और देखो आज वो गाना गाता है बॉलीवुड में, और ये ये उनको मतलब लोग बोलते हैं।
हम्म।
तो मुझे भी अच्छा लगता है, उनको भी अच्छा लगता है कि यार अ, मैंने काफ़ी मेहनत की है। मैं बहुत पहले 2010 में आ गया था मुंबई, तो तब से हम मेहनत करके दो हज़ार, अ, सत्रह में मुझे मेरा हिट गाना मिला। मतलब टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो जब ये थोड़ा सक्सेस मिलती है घर वाले उससे खुश तो होते हैं।
हम्म। और ऐसे भी लोग होंगे जब आप गए होगे तो उन्होंने बोला होगा क्या करने जा रहे हो, और आप बोलते हो लड़का कितना अच्छा बना, देखिए देखिए नेगी जी का बेटा है।
हाँ, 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 करेक्ट, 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 करेक्ट।
<laughs>
ऐसे, ऐसे, ऐसे लोग जब इनिशियल कुछ नहीं हो रहा होता तो यही बोलते थे कि हाँ बड़े आए चले थे सिंगर बनने Hollywood में, देखो कितने साल हो गए, पता है कितनी मेहनत होती है वहाँ पे, कितने कैसे कैसे लोग आते हैं, हज़ारों लोग लाखों लोग आते हैं वहाँ पे ये बनने के लिए। कोई अ, ऐसी वैसी चीज़ नहीं है वो कि खाना बनाया गैस जलाई मैगी बन गई, ऐसी वाली चीज़ नहीं है, मतलब मेहनत वाली चीज़ है। बट बाद में जब आ जाता है तो वही लोग बोलते हैं देखा हमने बोला था <laughs> तुम एक दिन।
हम्म। उन लाखों लोगों में आज Dev Negi हैं जो गाने गा रहे हैं।
<laughs> जी, जी, जी।
अच्छा, अ, मेरा जो, अ, अगला, अ, क्वेश्चन होने वाला था वो ये होने वाला था कि आपने बताया कि एक लॉन्ग प्रोसेस है, अ, टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो ये जो अगर कोई कुछ जो व्यूअर्स हैं, किसी को गाना गाना है या किसी को सिंगर बनना है, बॉलीवुड में प्लेबैक सिंगिंग करनी है, उनको आप क्या एडवाइस देंगे?
हाँ। हम्म।
कोई बच्चे यंगस्टर्स जो हैं, टीनेजर्स हैं, उनको क्या बोलेंगे आप?
मैं उनसे यही बोलूँगा कि पहले वो अ, मेहनत करें मतलब सीखें म्यूज़िक और अगर प्लेबैक सिंगर का बनना है तो उस तरीके का म्यूज़िक सुने जो जो गायकी प्लेबैक सिंगर सिंगर में होती है, उस तरीके का म्यूज़िक सुने और उसमें प्रैक्टिस करें। और दूसरा आजकल काफ़ी सारे रियलिटी शोज़ भी हैं, वहाँ भी जाके वो अपने टैलेंट को दिखा सकते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है कि वो कंपोजर्स जो म्यूज़िक कंपोजर्स होते हैं उनसे डायरेक्टली मिल सकते हैं, जिससे कि जो थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है थोड़ा कम हो जाता है। मतलब उनसे तुम डायरेक्टली मिल के अगर उनको आपकी वॉइस पसंद आती है तो आपको वो गवा सकते हैं। तो उनसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा मेहनत करके आइए और और थोड़ा सब्र रख के आइए, यही मैं हम्म।
सब्र रख के आइए माया नगरी में। और शिफ्ट होना बहुत ज़रूरी है मुंबई में, अगर कोई चाहे कि नहीं होना है, अगर अगर कोई बच्चा है जो 16-17 साल का है, उसे आप क्या बोलेंगे, अभी ही शिफ्ट हो जाओ ताकि मेहनत स्टार्टिंग से स्ट्रगल वाला पीरियड शुरू हो जाए?
हाँ, मतलब अगर ठान ही लिया है कि प्लेबैक सिंगर बनना है तो हाँ, स्टार्टिंग से अगर आ जाओगे तो तुम्हारा थोड़ा सा टाइम पे तुम बन सकते हो। और मैं जैसे कि मैंने बताया कि काफ़ी सारे रियलिटी शोज़ भी हैं, वहाँ पे आके आप पहले देख सकते हो कि आपका कहाँ तक पहुँच रहे हो और कितना आ, आप में पोटेंशियल है। तो यही कहूँगा कि पहले ये जो अपने रियलिटी शो में ट्राई करें, उसके बाद फिर आए।
Thank you so much Dev हमसे बात करने के लिए, आपने अपना टाइम दिया।
हम्म thank you Bhavna.
और ये थी कॉन्वर्सेशन देव के साथ। जाते जाते हम एक बार और रिक्वेस्ट करेंगे कि एक गाना ये गा दें, ठीक है? <laughs> उसके बाद हम सीधा साइन ऑफ करेंगे। Thank you for watching us and watching this video. Keep watching ABPLIVE and ENT Live. Yes, now over to you, please एक गाना।
आ, मेरा एक गाना था स्वीटी तेरा ड्रामा, बरेली की बर्फी का, वो बहुत अच्छा गाना है।
आ hmm यस,
आ, बरेली वाले झुमके पे जिया ललचाए, कमर लचकाए तो लाखों गिर जाए, काहे मारे रे ताना क्यों बनता है सयाना, ना मैं तेरी गुजरिया ना तू मेरा दीवाना, स्वीटी तेरा वन टू थ्री फोर, स्वीटी तेरा ड्रामा मचा दे हंगामा, लड़ाए जो नजरिया जुलम होई गवा, हाँ तेरे हैं दीवाने तू माने या ना माने, अरे सुन रे गुजरिया बलम होई गवा। Music.
<laughs> very nice, very nice, thank you so much.
Thank you.